Hello friends, welcome to my channel. आज के इस वीडियो में मैं आपको 9 से लेके 15 महीने तक के बेबी के लिए एक frock बनाना बताऊंगी। इस frock को बनाने के लिए हमने आधे मीटर से भी कम कपड़ा लिया हुआ है क्योंकि ये हमारा बचा हुआ फैब्रिक है। तो ये देखिए, इस तरह से हमने यहाँ पे दो कपड़े के पीसेस लिए हुए हैं जो कि हम घेर में इस्तेमाल करेंगे। इसकी लेंथ हमने रखी हुई है 11 इंच की और इसकी चौड़ाई है 18 इंच। तो ये देखिए, इसके हमारे पास दो पीस है जो हम फ्रंट और बैक में इस्तेमाल करके लेंगे। और इसके अलावा हमारे पास सेम फैब्रिक का यहाँ पे एक और पीस है जो कि 8 इंच लंबा है और चौड़ाई में तकरीबन 14 इंच है, जो हम बॉडी में इस्तेमाल करके लेंगे। तो सबसे पहले हम यहाँ पे लाइनिंग में शुरू करते हैं। तो यहाँ पे हम मार्किंग करके लेंगे लाइनिंग के कपड़े में बॉडी के लिए। तो ये देखिए, इस तरह से हमने जो लाइनिंग का कपड़ा है उसे 4 फोल्ड करके रखा हुआ है। यहाँ पे हम नीचे से 6 इंच पे मार्क करके लेंगे जो कि हमारा रेडी 5 इंच है, लेकिन हम यहाँ पे 1 इंच एक्स्ट्रा रख रहे हैं जो कि सीम अलाउंस पे चला जाएगा। अब हम दोनों तरफ से यहाँ पे 6-6 इंच पे मार्क करते हुए यहाँ पे एक लाइन लगा के लेंगे। अब हम यहाँ पे नीचे की तरफ में कमर का मार्किंग करके लेंगे। तो ये देखिए, यहाँ पे हमने 6 इंच पे मार्क लगाया हुआ है। इसके बाद में हम क्या करेंगे, ऊपर शोल्डर मार्क करके लेंगे। तो यहाँ पे जो शोल्डर है वो हम यहाँ पे 4 इंच पे मार्क करेंगे और जो आर्म होल है वो हम यहाँ पे 2.5 इंच पे मार्क करके लेंगे। तो ये देखिए, यहाँ पे हमने 2.5 इंच पे मार्क किया है। इसके बाद में हम क्या करेंगे, जो हमारा चेस्ट है वो मार्क करेंगे। यहाँ पे हमारा 5 इंच रेडी रहेगा। उसके साथ में हम 1.5 इंच एक्स्ट्रा रखते हुए 6.5 इंच पे मार्क करेंगे और इसे जो नीचे हमारा कमर का मार्क था उससे अटैच करके लेंगे। इसके साथ ही में हम यहाँ पे जो आर्मोल की गोलाई है उसको भी मार्क करके लेंगे। तो ये देखिए, इस तरह से हमारी मार्किंग हो चुकी है और अब हम इसे कट करके लेंगे। तो ये देखिए, इस तरह से हमने इसको कट करके लिया हुआ है। अब हम क्या करेंगे, इसको जो हमने मेन फैब्रिक लिया था उसके ऊपर रखते हुए कट करके लेंगे। तो ये देखिए, इस तरह से हमने मेन फैब्रिक को रखते हुए लाइनिंग के सेम पीसेस दो कट करके लिए हुए हैं। और इसके साथ ही में जो बचा हुआ कपड़ा था उसमें हमने इस तरह के दो पीसेस लिए हुए हैं जिसकी लंबाई है 5 इंच और इसकी चौड़ाई हमने रखी हुई है 4 इंच। तो ये देखिए, इस तरह के हमने यहाँ पे दो पीसेस लिए हुए हैं। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, इन जो हमने पीसेस लिए हैं इसको हम इस तरह से उल्टा पकड़ के दोनों ही साइड से एक एक सिलाई लगा के लेंगे। ये देखिए, इस तरह से पकड़ते हुए हम साइड में सिलाई लगाएंगे। तो ये देखिए, इस तरह से हमारी सिलाई लग चुकी है और अब हम इसको सीधी तरफ मोड़ के लेंगे। ये देखिए, इस तरह से हमें सीधी तरफ इसे मोड़ के लेना है।
तो ये देखिए इस तरह से जो अंदर का कपड़ा है उसे बाहर की तरफ खींचते हुए हमें दोनों ही पीसेस को सीधी तरफ करके लेना है। तो ये देखिए इस तरह से हमने दोनों ही पीसेस को सीधी तरफ करके लिया है। अब हम क्या करेंगे, इसको जो हमने बॉडी कट करके ली थी उससे अटैच करेंगे। तो ये देखिए बॉडी को हमने इस तरह से राइट फेसिंग रखा हुआ है। इसके ऊपर जो स्ट्रिप्स हमने बनाई हैं उसको हम इस तरह से उल्टी रख के लेंगे। तो ये देखिए इस तरह से हमने इसको उल्टा रख के लिया हुआ है। ये जो पट्टियां हैं उनको हम इस तरह से ये देखिए साइड्स में रखेंगे। यहाँ पे सिर्फ हम आधा इंच का सीम अलाउंस उतना ही छोड़ के लेंगे और इसके ऊपर से जो हमने लाइनिंग कट करके ली थी उसको रख के लेंगे। तो ये देखिए यहाँ पे इस तरह से हम लाइनिंग को रख के लेंगे और यहाँ पे आर्मोल से लेके शोल्डर तक पूरी सिलाई लगाएंगे। देखिए आर्मोल से होते हुए शोल्डर से आर्मोल तक सिलाई हम लगा के लेंगे। तो ये देखिए हमारी सिलाई लग चुकी है और यहाँ पे हमने नॉचेस भी लगा के लिए हुए हैं, छोटे छोटे कट्स लगा के लिए हैं। और अब हम इसको सीधी तरफ मोड़ के लेंगे। तो ये देखिए इस तरह से हम इसको सीधी तरफ मोड़ के लेंगे और इसे सीधी तरफ मोड़ने के बाद में हम इसके ऊपर एक और सिलाई लगा के लेंगे। तो ये देखिए इस तरह से हमें इसके ऊपर एक और सिलाई लगानी है। तो इसके ऊपर सिलाई लगने के बाद में हम क्या करेंगे, इसको जो हमने बैक का कपड़ा लिया था उससे अटैच करके लेंगे। तो उसके लिए हम जो बैक का कपड़ा है उसको भी इसी तरह से रख के लेंगे और इसके ऊपर जो हमने अभी फ्रंट तैयार किया था उसको इस तरह से उल्टा रख के लेंगे। तो ये देखिए इस तरह से रखने के बाद में इसके ऊपर भी हम यहाँ पे इस तरह से लाइनिंग रख के लेंगे और इसमें भी हम आर्मोल से शोल्डर से आर्मोल तक सिलाई लगाएंगे। तो ये देखिए इस तरह से हमारी सिलाई लग चुकी है और जो बैक है इसमें हम यहाँ पे बीचों बीच से एक कट लगा के लेंगे। तो ये देखिए इस तरह से हम इसको फोल्ड करते हुए इसका सेंटर मार्क करके लेंगे। यहाँ पे देखिए इस तरह से हमने इसको प्रेस करके मार्क किया है और यहाँ पे हम तकरीबन 2 इंच का एक कट लगा के लेंगे। तो ये देखिए इस तरह से हमने यहाँ पे कट लगाया है। अब हम इसमें यहाँ पे इस तरह से सिलाई लगा के लेंगे। तो ये देखिए यहाँ पे हमने इस तरह से सिलाई लगा के ली है और यहाँ पे हमने नॉचेस भी लगा के लिए हुए हैं। और अब हम यहाँ पे क्या करेंगे, इसको सीधी तरफ मोड़ के लेंगे। तो ये देखिए इस तरह से हमने इसको सीधी तरफ मोड़ के लिया हुआ है। यहाँ पे जो पॉइंट्स है इन्हें हमें ठीक से बाहर निकाल के लेना है और उसके बाद में हम क्या करेंगे, यहाँ पे इसके ऊपर एक और सिलाई लगा के लेंगे, यानी कि आर्मोल से होते हुए हमें पूरी एक सिलाई लगा देनी है। तो ये देखिए इस तरह से हमारी सिलाई लग चुकी है और यहाँ पे बैक में आप हुक लगा के लेंगे तो हमारा जो बॉडी है वो बन के तैयार है। आगे बढ़ते हैं घेर की तरफ। तो ये देखिए घेर का जो हमने कपड़ा रखा हुआ था उसमें हम यहाँ पे ऊपर से बीच बीच में एक एक प्लेट्स बना के लेंगे और इसे जो हमारा कमर है उसके साइज़ का रेडी करके लेंगे।
तो ये देखिए इस तरह से हमने यहाँ पे प्लेट्स लगा के लिए हैं बीच बीच में और यहाँ पे दोनों पीसेस को हमने इसी तरह से तैयार करके लिया हुआ है। और अब हम क्या करेंगे, इसको जो हमने बॉडी तैयार करके ली थी उससे अटैच करके लेंगे। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, ये देखिए जो हमारा बॉडी है उसको इस तरह से रख के लेंगे और इसके ऊपर से जो हमने घेर का कपड़ा तैयार किया है उसे इस तरह से उल्टा रखते हुए इसके ऊपर से एक सिलाई लगा के लेंगे। फ्रंट और बैक दोनों में भी हमें इसी तरह से सिलाई लगा के लेनी है। तो ये देखिए इस तरह से हमारे यहाँ पे सिलाई लग चुकी है और फ्रंट और बैक दोनों भी हमारा अटैच होके तैयार है। और अब हम क्या करेंगे, इसके जो साइड्स हैं उन्हें अटैच करके लेंगे। तो साइड्स अटैच करने के लिए देखिए इसको हम इस तरह से ठीक से पकड़ेंगे और जो भी हमने एक्स्ट्रा सीम अलाउंस रखा था उसके हिसाब से हम दोनों ही तरफ से सिलाई लगा के लेंगे। साथ ही में हम इसमें यहाँ पे लाइनिंग भी लगा के लेंगे। तो लाइनिंग लगाने के लिए हम क्या करेंगे, जो हमारा लाइनिंग का कपड़ा है उसे बॉडी के ऊपर से रखते हुए इससे हम अटैच करके लेंगे। तो ये देखिए इस तरह से हमारी साइड्स जुड़ चुकी हैं। और यहाँ पे हम नीचे में क्या करेंगे, एक स्ट्रिप लगा के लेंगे। तो इसके लिए हमने यहाँ पे देखिए गोल्डन कलर की पट्टी ली हुई है जो कि 2 इंच चौड़ी है। इसको हम इस तरह से इसके ऊपर रखते हुए पूरी गोलाई में आधे इंच के डिस्टेंस में सिलाई लगा के लेंगे। तो ये देखिए इस तरह से हमारी सिलाई लग चुकी है। और अब हम क्या करेंगे, ये जो हमने पट्टी ली थी इसको इस तरह से अंदर की तरफ 2 फोल्ड करते हुए हम इसके ऊपर एक सिलाई लगाएंगे। ये देखिए इस तरह से 2 फोल्ड करते हुए हम इसके ऊपर सिलाई लगा के लेंगे। तो ये देखिए जो कपड़ा है उसे हम इस तरह से अंदर की तरफ पकड़ेंगे। ये हमने एक फोल्ड किया, ये हम यहाँ पे सेकंड फोल्ड करते हुए पूरी गोलाई में हमें सिलाई लगा के लेनी है। तो ये देखिए इस तरह से हमारी पट्टी यहाँ पे लग चुकी है। तो पूरे बॉर्डर में हमें यहाँ पे एक गोल्डन रंग की पट्टी दिख रही है। और इसके साथ ही में हमने यहाँ पे इस तरह से एक छोटा सा बो बना के लिया हुआ है जो कि गोल्डन कपड़े में ही है। इसको आप यहाँ पे देखिए इस तरह से कमर में या फिर यहाँ पे ऊपर में रख के इसे अटैच करके लें। तो फ्रेंड्स इस तरह से देखिए हमारा जो frock है वो बन के तैयार है। ओके फ्रेंड्स, तो इस वीडियो में बस इतना ही। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगे तो इसे शेयर, लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.